सो हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो हम लोग बात करेंगे Indian coastguard Navik DB और जीडी के बारे में कि क्या इसकी जॉब टेम्प्रेरी है या और इसका एग्ज़ाम जो है वो कितना टफ होता है। Because अभी हाल ही में इंडियन कोस्ट गार्ड का ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज़ किया जा चुका है बैच टू ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के लिए, जिसके रिगार्डिंग मैंने आपको पहले ही बेसिक डिटेल्स, बेसिक जानकारियाँ दे दी हैं कि कब से कब तक इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, एग्ज़ाम कब होगा, इसके लिए एलिजिबिलिटी कंडीशंस क्या है। तो आप प्रीवियस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूँगा। अब यहाँ पे नोटिफिकेशन आने के बाद काफ़ी सारे स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड हैं और काफ़ी सारे स्टूडेंट के काफ़ी सारे डाउट्स हैं, जैसे कि क्या ये जॉब टेम्प्रेरी है और क्या इसमें एग्ज़ाम बहुत टफ होता है, एयरफोर्स से कंपेरेटिवली कितना टफ होता है, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट इसमें ऐसे हैं जो इसको फर्स्ट टाइम देने वाले हैं। अब यहाँ पे इन दोनों डाउट्स के रिगार्डिंग मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ, और अगर आपके इसके अलावा कोई और डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, मैं उसका फर्दर वीडियोज़ में आपका डाउट क्लियरेंस कर दूँगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि क्या ये जॉब टेम्प्रेरी है। अब ये जॉब टेम्प्रेरी है कि नहीं, इसको मैं थोड़ा इस तरह से आपको बताना चाहूँगा कि हमें ये पता होना चाहिए कि क्या इंडियन कोस्ट गार्ड भी आर्मी, नेवी, एयरफोर्स की तरह होता है, क्योंकि आपके मन में क्वेश्चन क्यों आया, because ये अग्निपथ जो स्कीम है वो आर्मी, नेवी और एयरफोर्स में आया है, ठीक है। लेकिन कोस्ट गार्ड का आपने अभी तक हो सकता है सुना हो, नहीं सुना हो, और बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपने नहीं सुना होगा। क्यों? Because जो इंडियन कोस्ट गार्ड है, पहली बात ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर में ही आता है। ऐसा नहीं कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में आता है, गृह मंत्रालय के नहीं, ये डिफेंस मिनिस्ट्री के अंडर ही आता है। लेकिन मुद्दे की बात यह है कि अभी तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर आता है, लेकिन पहले पहले ये एक पैरामिलिट्री फोर्स हुआ करता था। पैरामिलिट्री का मतलब है कि वो एक तरह से मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर आता था, लेकिन अभी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर। तो अभी ना तो ये एक मिलिट्री फोर्स है और ना ही पैरामिलिट्री फोर्स है। मिलिट्री फोर्सेज आपकी क्या होती हैं? आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, ये होती हैं आपकी मिलिट्री फोर्सेस। तो ना ये मिलिट्री फोर्स और पैरा पैरामिलिट्री फोर्सेस आपकी क्या होती हैं, जैसे कि आपकी C I S F, C R P F, B S F, जो आप S S C G D exam दोगे उसके थ्रू आप पैरामिलिट्री फोर्सेस को ही ज्वाइन करने वाले हो। तो ना तो ये मिलिट्री और ना ही पैरामिलिट्री। तो बात ये आती है कि अगर ना ही मिलिट्री है ना ही पैरामिलिट्री, तो फिर ये है क्या? ये एक आपकी मैरीटाइम आर्म्ड फोर्स है। मैरीटाइम आर्म्ड फोर्स, इसका मतलब है कि जो आपके तट होते हैं, तट यानी कि जो कोस्टल बाउंड्री है, जहाँ जितने भी हमारे कोस्टल स्टेट्स हैं उनकी रक्षा करने का काम इनका होता है। अब आप में से काफ़ी लोगों का हो सकता है ये डाउट आए कि सर नेवी और फिर कोस्ट गार्ड में अंतर क्या, वो फिर एक अलग वीडियो हो जाएगा, क्योंकि नेवी की ड्यूटीज़ अलग होती हैं, कोस्ट गार्ड की अलग होती हैं। कोस्ट गार्ड उतना डीप वाटर्स में नहीं जाते हैं, डीप वाटर्स मतलब बहुत दूर तक नहीं, उनका मेनली तट पर यानी कि कोस्ट में रहते हैं। तो चलिए आपके लिए मेरे तरफ से एक सवाल ये है कि बताइए इंडिया के कितने स्टेट्स हैं, कितने राज्य हैं जो तटीय सीमा बनाते हैं। खैर घुमा फिरा के सौ बातों की एक बात ये है, ये टेम्प्रेरी जॉब नहीं है, ये एक परमानेंट जॉब है, स्थायी जॉब है। ऐसा नहीं है जैसे आर्मी, नेवी और एयरफोर्स में जो अग्निपथ स्कीम आई है वो इसमें भी लागू नहीं होगी, ठीक है, ये आपकी परमानेंट ही रहेगी।
बात अगर करें दूसरे डाउट की, ये एग्ज़ाम कितना टफ होता है, तो अगर हम बात करें इसका एग्ज़ाम अभी तो नॉर्मली था, जैसे कि अगर एयरफोर्स के कंपेरेटिवली अगर हम बात करूँ तो एयरफोर्स के अराउंड ही था। पैटर्न अलग होता है, वो मैंने आपसे प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था, वहाँ पे जाके आप देख सकते हो, मैंने ऑफिशियल नोटिफिकेशन में दिखा के आपके साथ वो चीज़ें डिस्कस की थी। लेकिन अगर हम टफनेस, एग्ज़ाम टफनेस की बात करें तो वो भी अगर मैं बात करूँ एयरफोर्स से थोड़ा सा बढ़ गया। उसका रीज़न ये है कि थोड़ा सा वैकेंसीज इसमें एयरफोर्स से कंपेरेटिवली काफ़ी कम होती हैं, यही कारण है कि इसका एग्ज़ाम लेवल टफ करना ही पड़ता है, क्योंकि नहीं अगर टफ नहीं किया जाएगा तो फिर कट ऑफ उसमें जो है काफ़ी वो हो जाएगा, क्योंकि उनको लेना उतना ही स्टूडेंट है, तो ऑब्वियस ये बात है वो क्या करेंगे, एग्ज़ाम लेवल को टफ कर देंगे। और ये पिछली बार जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें एकदम से शार्प राइज हुआ था आपका जो एग्ज़ाम लेवल था उसमें, तो इसी वजह से अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये जो चेंज हुआ था लेवल में उसके अकॉर्डिंग प्रिपेयर करें अगर आप इसकी प्रिपरेशन स्टार्ट करने वाले हैं, because exam के लिए जो टाइम है, जो समय है वो उतना बचा नहीं है, लास्ट ऑफ मार्च में होगा। और इसके रिगार्डिंग मैं भी पूरा प्लान कर रहा हूँ, जो पी टी एस दी थी उसको फिर से हम लोग बैठ के पूरा रिवाइज़ कर रहे हैं, रिवाइज इन दी सेंस कि उसको कैसे उसमें और चेंजेस किए जाएँ, कैसे और हार्ड टफ क्वेश्चन डाले जाएँ, फिर वैसे क्वेश्चन डाले जाएँ जिस तरह से पिछली बार आए थे। तो इसके रिगार्डिंग हम लोग काफ़ी सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे चर्चा कर रहे हैं कि कैसे कैसे यहाँ पे क्वेश्चन आए थे, और उसी हिसाब से आपकी नई पी टी एस जो है डिज़ाइन की जाएगी, जो कि आपका दो से तीन दिनों के अंदर आपको लॉन्च हो भी हो जाएगी और उसके रिगार्डिंग आपको अनाउंसमेंट भी सुनने को मिल जाएगा कोस्ट गार्ड के लिए पी टी एस। बाकी अगर मैं बात करूँ इसकी तैयारी कैसे करें, तो तैयारी के लिए मैं आपको गाइड करता रहूँगा रेगुलर बेसिस पे। लेकिन अभी जो स्टूडेंट आगे एयरफोर्स का एग्ज़ाम देने वाले हैं, मैं उनसे यही कहना चाहूँगा, जो भी आगे अग्निपथ का जो अगला इंटेक होगा उसको देने वाले हैं, तो उनके लिए मैं यहाँ पे मैं ये बोलना चाहूँगा कि उनके लिए अभी क्योंकि बैच आने वाला है विजयपथ टू पॉइंट ओ, विजयपथ ने भयंकर बवाल मचाया एक तरह से बोल सकते हैं। जो अभी आपका एग्ज़ाम हुआ था आप रोज़ देख ही रहे हैं, हर शिफ्ट का एग्ज़ाम खत्म होने के बाद उसी तरह से ही विजयपथ टू पॉइंट ओ, उसी तरह से नहीं उससे कहीं और बढ़िया तरीके से विजयपथ टू पॉइंट ओ आने वाला है, तो चाहें तो आप उसमें एनरोल कर सकते हैं। और बाकी ये मुझे पता है काफ़ी सारे स्टूडेंट S S C M T S वाले भी हैं, तो वो खैर मैं अलग वीडियो में डील करूंगा। लेकिन मेरी उम्मीद ऐसी है कि आपके ये दोनों डाउट क्लियर हो गए होंगे। अगर आपका कोई और डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर सकते हैं। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको फर्दर वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। और Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन है, बिकॉज वहाँ पे भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स, बाकी नोटिफिकेशन में भी मैंने वहाँ पे PARMAR DEFENCE Telegram पे डाल दिया है। बाकी अगर आपका, आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करके इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।